Easy physics e lecture series में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर अजीत कुमार सोमानी, चौधरी मालूराम भांबू, राजकीय पॉलिटेक्निक महाविद्यालय श्री गंगानगर में प्रवक्ता भौतिकी के पद पर कार्यरत हूँ। जैसा कि सीरीज के नाम से क्लियर है, इजी फिजिक्स। फिजिक्स आसान है, बशर्ते कि इसे रोचक तरीके से पढ़ाया जाए या पढ़ा जाए। इसी बात को ध्यान में रखकर ये ई व्याख्यान तैयार किए गए हैं। मैंने अपने गत 25 वर्षों के अध्यापन के दौरान विद्यार्थियों के साथ इंटरेक्शन में जाना कि उन्हें अध्ययन के दौरान किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है या वो एक अध्यापक से क्या आशाएँ रखते हैं, किस प्रकार पढ़ाए। कुछ इसी प्रकार के अनुभवों की झलक इन ई व्याख्यानों में आपको दिखाई देगी। इस ई व्याख्यान का टॉपिक है भौतिक राशि के मान को एक पद्धति से दूसरी पद्धति में बदलना का भाग तीन, अर्थात अंतिम भाग में हम पहुँच चुके हैं। पहले दो भाग में इसकी थ्योरी व आंकिक उदाहरणों को हल करने के तरीके के बारे में बताया गया था। इस भाग को, अब जो अंतिम भाग है, इसको अच्छी तरह समझना हो तो इसके पहले के दोनों भाग अर्थात भाग एक व भाग दो अवश्य देखें। भाग दो में जैसा हमने बताया कि विधि के बारे में बताया था, चरणबद्ध कैसे करना है और एक आंकिक उदाहरण दिया था। कुछ और उदाहरणों की सहायता से इसमें टॉपिक को और ज़्यादा क्लियर करने का प्रयास किया जाएगा। एक बार हम उन्हीं पाँचों चरणों को जो कि आंकिक समस्याओं को हल करने के लिए हमने पिछले भाग में बताया था, उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहला चरण था भौतिक राशि को पहचानना। सबसे पहले हम Physical Quantity को आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सी भौतिक राशि को हमें एक पद्धति से दूसरी पद्धति में बदलना है। दूसरा, उसका विमीय सूत्र नोट करेंगे और उस विमीय सूत्र से ए, बी व सी का मान नोट कर लेंगे। तीसरा चरण, दोनों मात्रक पद्धतियों को पहचान के सारणीबद्ध रूप से दोनों मात्रक पद्धतियों के लिए संख्यात्मक मान व उनके मूल मात्रकों को लिखना है। M one L one T one और M two L two T two के मान लिखने हैं।
चतुर्थ चरण में ये जो मान हमें प्राप्त हो गए, उनको जो सूत्र हमने डिराइव कर रखा है N2 बराबर N1, M1 by M two की घात A, L1 by L two की घात B, T1 by T two की घात C, इस सूत्र में सबको सब्स्टिट्यूट कर देंगे, प्रतिस्थापित कर देंगे एज इट इज जो उनकी यूनिट है उसके साथ। ऊपर नीचे की यूनिट अलग हो भी सकती है, समान भी हो सकती है, कोई चिंता की बात नहीं है। आपको जैसी यूनिट है उस फॉर्म में रखना है। और पंचम और अंतिम चरण में देखें तो डिफरेंट डिफरेंट कन्वर्जन फैक्टर्स, इनके कन्वर्जन फैक्टर्स होंगे एम वन एम टू की यूनिट्स के, एल वन एल टू की यूनिट्स के, टी वन टी टू की यूनिट्स के, उनको एक यूनिट में कन्वर्ट कर लेंगे, दोनों को दोनों को एक यूनिट रखेंगे और जो उसके लिए कन्वर्जन फैक्टर है उसका उपयोग करेंगे और फाइनली सारा कैलकुलेट करेंगे, घातांकों के नियमों का ध्यान रखेंगे और अंतिम मान ज्ञात करेंगे। इस तरह से ये पांच चरण हमने पिछले ई व्याख्यान में सीखे थे। अब उन पर आधारित और न्यूमेरिकल एग्जाम्पल्स को देखते हैं। अगला आंकिक उदाहरण हमारे पास है, विमीय विश्लेषण विधि द्वारा एक जूल को अर्ग में रूपांतरित कीजिए, परिवर्तित कीजिए। कन्वर्ट वन जूल इनटू अर्ग। तो हम देखते हैं कैसे उन्हीं पांच चरण वाली विधि से हम इसको आसानी से हल कर पाते हैं। पहला चरण, पहला चरण होता है भौतिक राशि को पहचानना। तो हम सबसे पहले देखें हमें क्या दिया गया है, जूल। परिवर्तित किसमें करना है, अर्ग में। हमें कहीं बताया ही नहीं कि कौन सी भौतिक राशि है। तो ऐसे में आपको अपने पूर्व ज्ञान का उपयोग करना है कि जूल एमकेएस पद्धति में, इसे एसआई भी लिख सकते हैं क्योंकि लंबाई, समय और द्रव्यमान तक एमकेएस और एसआई पद्धति समान है। तो जूल एमकेएस पद्धति में तथा अर्ग सीजीएस पद्धति में ऊर्जा का मात्रक है। ध्यान दीजिए, ये ज्ञान हमने पहले प्राप्त किया हुआ है, ऊर्जा। तो यहाँ पे भौतिक राशि कौन सी हुई, ऊर्जा, एनर्जी हमारी क्वांटिटी, Physical Quantity होगी जो हमें पहले चरण में पहचाननी थी। दूसरे चरण में ऊर्जा का विमीय सूत्र लिखेंगे, जो भौतिक राशि हमने पहचानी उसका विमीय सूत्र लिखना है। तो ऊर्जा का विमीय सूत्र, ये सब सूत्र याद होने चाहिए, ये आपको निकालने आने चाहिए। M one L two T minus two, ये ऊर्जा का डायमेंशनल फॉर्मूला होगा। तो यहाँ से देखिए एम की जो घात होती है वो ए होती है, ये बी हमने एज्यूम की थी, ये सी एज्यूम की थी। तो यहीं से ए बी व सी के मान क्रम से निकाल लें। तो ए का मान एक, बी का मान दो और सी का मान माइनस दो हुआ। इनको भी हम नोट कर लेंगे क्योंकि उस फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट करने की जरूरत पड़ेगी। One, two and minus two. अब बढ़ते हैं तीसरे चरण की ओर।
इस चरण में हमें यह पहचानना है कि ये कौन कौन सी मात्रक पद्धतियाँ हैं, मतलब पहली मात्रक पद्धति और दूसरी मात्रक पद्धति। जैसा कि हमने पहले ही बताया था, जूल एमकेएस पद्धति में मात्रक है। अब जूल को बदलना है तो पहली मात्रक पद्धति कौन सी हुई? एमकेएस। इसी तरह से अर्ग सीजीएस पद्धति में ऊर्जा का मात्रक है, तो दूसरी पद्धति कौन सी हुई? सीजीएस। तो ये एग्जाम्पल काफी कुछ पहले एग्जाम्पल से मिलता हुआ है। इसको सिर्फ इस बार रिपीट इसलिए किया है जिससे कि आप और ग्रिप अच्छी बन सके, अच्छी तरह से इसको समझ सके। तो देखिए हमने टेबल बना ली है स्टेप थ्री में, लेफ्ट हैंड साइड में एमकेएस पद्धति और हेडिंग में और राइट हैंड साइड में सीजीएस पद्धति हमने लिख दी है। अब एमकेएस पद्धति के M one, L one, T one के मान वन किलोग्राम, वन मीटर और वन सेकेंड लिख दिए। इसी तरह से सीजीएस पद्धति में एम टू के मान एक ग्राम, एल टू का मान एक सेंटीमीटर और टी टू का एक सेकेंड रख दिए। एन टू अभी भी अज्ञात है, क्यों? क्योंकि हमें इसे ज्ञात करना है, इसलिए इसका क्वेश्चन मार्क लिखेंगे, कोई मान नहीं रखेंगे। बात आती है एन वन की। ध्यान दीजिए यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ एक जूल को अर्ग में पड़, तो यहाँ पे ये एक आ गया। सपोज कीजिए यही प्रश्न होता दस जूल, तो यहाँ दस आ जाता, हजार जूल तो यहाँ पे हजार आ जाता। जो भी जिस यहाँ संख्यात्मक राशि दी हुई होती वो कि वो एन वन बन जाती है अपनी। तो इस तरह से प्रश्न को देखते हुए एन वन निर्धारित करना, प्रश्न के अनुसार से अपना एन वन निर्धारित होगा। तो इस तरह से हमने चरण तीन में अपनी जो टेबल हमें रिक्वायर्ड सारणी थी वो हमने बना ली। अब आते हैं स्टेप फोर की तरफ। स्टेप फोर में हमें सबसे पहले अपना वो फॉर्मूला लिखना है जिसमें कि मान सब्स्टिट्यूट करने हैं या प्रतिस्थापित करने हैं। तो ये फॉर्मूला एन टू बराबर N one, M one by M two की घात A, L one by L two की घात B, T one by T two की घात सी। इसमें हम क्या करेंगे, टेबल से एक एक मान रखते जाएँगे। सबसे पहले एन वन का मान एक, देखिए एन वन का मान एक आ गया। एम वन और एम टू के मान, एम वन एम टू के मान देखिए कम से एक किलोग्राम और एक ग्राम है, तो यहाँ से एक किलोग्राम और एक ग्राम। वापस ध्यान देना है, ये एज इट इज लिखने हैं जो इनके मात्रक सहित लिखने, सिर्फ एक एक लिख के नहीं छोड़ना, एक एक छोड़ दिया तो अपने सारे आंसर्स रॉन्ग हो जाएंगे। एक किलोग्राम और एक ग्राम लिखना है। इसी तरह से एल वन और एल टू की जगह एक मीटर और एक सेंटीमीटर, एक मीटर और एक सेंटीमीटर लिख दिया। टी वन व टी टू की जगह ये देखिए एक सेकेंड और एक सेकेंड लिखना है आपको, आलस नहीं करना, एक सेकेंड और एक सेकेंड यहाँ पे लिख दिया। अब बातें आ गई ए बी सी के मान की। तो ए बी सी का मान एक, दो और माइनस दो था, तो यहाँ पे one, two and minus two as it is प्रतिस्थापित। तो ये सिर्फ और सिर्फ स्टेप जो हमने चरण तीन तक ज्ञात किया है उसको सब्स्टिट्यूट करने का, इसमें कोई गणना नहीं करनी, कोई कैलकुलेशन नहीं करनी, कोई अपना अलग से दिमाग नहीं लगाना। चरण तीन में जो रिजल्ट हमने, चरण दो और चरण तीन में जो रिजल्ट्स आए थे उनको यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करना है।
अब हम आते हैं अंतिम चरण, अर्थात पाँचवें चरण में। चतुर्थ चरण तक में हमने यह आंसर प्राप्त कर लिया है कि एक किलोग्राम, एक ग्राम, एक मीटर, एक सेंटीमीटर, एक सेकंड सेकंड होगी। अब पंचम चरण में हमने बताया था कि विभिन्न जो कन्वर्जन फैक्टर्स है, परिवर्तन गुणांक है, उनका उपयोग करके इन राशियों को एक ही तरह की यूनिट में कन्वर्ट करेंगे। मैंने दोनों को ग्राम में परिवर्तित कर दिया, तो नीचे ग्राम है ही, एक किलोग्राम को ग्राम में परिवर्तित किया, हजार ग्राम आ गया। इसी तरह से मीटर को सेंटीमीटर में परिवर्तित कर लिया तो सौ सेंटीमीटर। इस तरह से एक मात्रक पद्धति से दूसरी मात्रक पद्धति की मूल मात्रकों के कन्वर्जन गुणांक भी पता होने चाहिए। सेकंड सेकंड को परिवर्तित करने की आवश्यकता नहीं है, पर इनको एज it is रखिए, इनको अभी डिस्टर्ब करने की जरूरत भी नहीं है। और वही घातें एक दो माइनस दो लगातार जारी हैं। अब इनको हल करते हैं। एक की जगह एक आएगा, हजार ग्राम बटा एक ग्राम, हजार आ गया और उसकी घात एक है तो हजार ही रहा, इसलिए दस की घात तीन के रूप में हम यहाँ पे लिख रहे हैं। हजार भी लिख सकते हो आप लोग और दस की घात तीन लिख दिया। इसी तरह से सौ सेंटीमीटर बाई एक सेंटीमीटर हंड्रेड बना, दस की घात दो कह सकते हैं इसे। इस दस की घात दो की घात दो, देखिए ऐसे लिख दिया, दस की घात दो की घात दो और one second by one second one और उसकी घात भी माइनस दो थी, इसलिए वन रिजल्ट आ गया। घातांकों के नियमों का उपयोग बार बार अच्छी तरह करना है, अन्यथा गलत उत्तर आ सकते हैं। अब वापस देखिए हमने किसी में चेंज नहीं किया, सिर्फ यहाँ पे घातांकों के नियम से हल किया है। दस की घात दो की घात दो, दस की घात चार गुना हुई है ये दो, टू इंटू टू, दस की घात चार। अब एक से एक से गुना किया हुआ है यहाँ पे, इनके उत्तर में कोई फर्क नहीं आएगा। दस की घात तीन और दस की घात चार जब गुणा करेंगे तो ये घातांकें जुड़ जाएँगी और मिलके हमें रिजल्ट आएगा दस की घात सात। तो इस तरह से हमें एन टू का मान दस की घात सात प्राप्त हुआ। यहाँ भी वही ध्यान रखना है, अर्घ नहीं लिखा जाएगा, क्यों? क्योंकि ये संख्यात्मक मान है। तो फाइनल आंसर हमारे पास क्या रहा कि एक जूल बराबर दस की घात सात अर्घ, अर्थात एक जूल में दस की घात सात अर्घ होते हैं। तो इनके जो जो स्टेप्स हमने इसमें सारे किए थे उनको आप नोटबुक में नोट कर सकते हैं। अब चलते हैं अगले आंकिक उदाहरण की ओर। विमीय विश्लेषण विधि द्वारा 10 डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर को न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर में रूपांतरित कीजिए।
ध्यान दीजिए, 10 डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर को किसमें परिवर्तित करना है? न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। यह प्रश्न राजस्थान Diploma की 2011 की बोर्ड की परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो हम इसके हल की ओर बढ़ते हैं। वही पाँच चरणों का प्रयोग करेंगे। चरणबद्ध इनको हल करना सीख लीजिए। एग्जाम में चरण लिखने नहीं है, ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ऐसे नहीं लिखना चरण एक चरण दो, ये कोई स्टैंडर्ड मेथड नहीं, मैंने अपनी तरफ से ईजाद किया आपको समझाने के लिए। तो वहाँ तो स्टेप बाय स्टेप जैसे कि अभी पिछले नोट करने में बताया था, आ, आगे भी और बताऊँगा, उसी अनुसार लिखना है। पहला चरण, हमें भौतिक राशि पहचाननी होती है फर्स्ट चरण में। यहाँ देखते हैं डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर, कोई भौतिक राशि का नाम नहीं दिया हुआ, हमें अपने ज्ञान का प्रयोग करना है। डाइन बल प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल, बल बटा क्षेत्रफल, दाब हमने पढ़ा हुआ है, बल बटा क्षेत्रफल दाब होता है। इसी तरह से दाब की जो विमा थी वो प्रत्यास्था गुणांक की विमा के तुल्य भी थी, तो दाब भी हो सकता है, ये प्रत्यास्था गुणांक भी हो सकता है, प्रतिबल भी हो सकता है, जो कि चैप्टर टू में हम पढ़ेंगे। तो इस तरह से हमें पता लग रहा है कि ये भौतिक राशि कौन सी है। डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर सीजीएस पद्धति में, डाइन किसमें मात्रक होता था बल का, सीजीएस में, सेंटीमीटर भी किसमें, सीजीएस में, सीजीएस पद्धति में, एवं न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर एमकेएस पद्धति में दाब या प्रत्यास्था गुणांक का मात्रक है। तो हमारा जो चरण एक का काम था, हम तो वो सूचना एक्सट्रैक्ट करेंगे अपनी कि भौतिक राशि कौन सी हुई, दाब या प्रत्यास्था गुणांक। दोनों में से कोई सी भी लिख सकते हो, दोनों लिख सकते हो, अभी यहाँ कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि दोनों के विमीय सूत्र समान है, हमें यहाँ पे विमा से मतलब है। तो राशि कौन सी हुई सबसे फर्स्ट स्टेप में हम आपने आइडेंटिफाई कर ली, दाब, प्रेशर या मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। चरण दो में आते हैं। स्टेप टू में हमें इसका डायमेंशनल फॉर्मूला देखना है या लिखना है। दाब या प्रत्यास्था गुणांक का विमीय सूत्र M one L minus one T minus two होता है। ये वहीं से आया, बल बटा क्षेत्रफल से, जैसा कि हमने पिछले ई व्याख्यानों में निकाला था। तो M one L minus one T minus two. तो हमारे जो इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए कि यहाँ से ए का मान प्राप्त होगा, ए का मान एक आ गया, एल की जो घात है वो बी का इंफॉर्मेशन देगी तो बी का घात माइनस एक आ गया, सी का घात, सी का मान माइनस टू आ गया। तो इस प्रकार ए, बी व सी के मान क्रमशः एक, माइनस एक व माइनस दो प्राप्त हो गए। इनको हमें नोट कर लेना है। ये स्टेप टू का काम कंप्लीट हुआ।
अब आते हैं स्टेप थ्री में। स्टेप थ्री में, चरण तीन में हमें यह पहचानना था कि किस मात्रक पद्धति से कौन सी मात्रक पद्धति में हमें परिवर्तित करना, अर्थात प्रथम मात्रक पद्धति कौन सी है, वह द्वितीय मात्रक पद्धति कौन सी है। तो यहाँ पे हम ध्यान दें, हमने पहले स्टेप में ही कहा था कि डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर सीजीएस पद्धति में मात्रक है, क्योंकि डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर को बदलना है, अतः पहला मात्रक पद्धति कौन सी हो गई, सीजीएस। ये पहले दो उदाहरणों से अलग है, वहां प्रथम मात्रक पद्धति एमकेएस थी, यहाँ प्रथम मात्रक पद्धति सीजीएस है और द्वितीय मात्रक पद्धति एमकेएस पद्धति है। जस्ट उसका रेसिप्रोकल है, जस्ट उसका उल्टा है यहाँ पे। तो इस चीज को ध्यान देना है। तो यही हमें पहचानना है कि चरण तीन में कि कौन कौन सी मात्रक पद्धति है। अब उसी के हिसाब से हम सारणी बनाएंगे। सबसे पहले एन वन का मान की हमें जरूरत पड़ेगी। देखिए इस प्रश्न में दिया हुआ है दस डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर को बदलना है। यहाँ पे पहले की तरह एक नहीं है, यहाँ दस है, कोई दिक्कत नहीं, ये हमारा एन वन बन गया, इसको एन वन लिख देंगे तो एन वन बराबर दस हो गया हमारा। अब बात करें, अब ऊपर हमें क्वेश्चन में नहीं जाना, अब हमने पद्धति डिसाइड कर रखी है CGS, M one L one T one के मान लिखने। सीजीएस में mass one gram, L one one centimetre, T one one second लिख लेंगे। इधर सेकंड मात्रक पद्धति की तरफ आते हैं। एन टू अभी भी क्वेश्चन मार्क रहेगा, अज्ञात है, जिसके लिए हम सारा प्रयास कर रहे हैं, सारी गणना कर रहे हैं, तो एन टू अज्ञात राशि है। M two L two T two मात्रक पद्धति पहचानी हमने एम के एस, उसी के अनुसार एम टू का मान एक kilogram, L two one metre और टी टू वन सेकेंड लिखेंगे। इस तरह से ये चरण तीन में हमने अपनी टेबल कंप्लीट कर ली। स्टेप फोर, स्टेप फोर में जब हम आते हैं तो हमें वो सूत्र जो कि परिवर्तन के लिए जरूरी है, इस सूत्र में जो सारणी में मान लिखे थे उनको सब्स्टिट्यूट करते हैं, प्रतिस्थापित करना है। तो देखते जाइए, एन वन का मान दस हमने नोट किया था, यहाँ पे दस लिख दिया। एम वन और एम टू क्रम से देखें, एक ग्राम और एक किलोग्राम है, यहाँ पे एक ग्राम और एक किलोग्राम लिख दिया हमने। एल वन एल टू यहाँ से देखें वन सेंटीमीटर टेबल से देखना है हमें, और वन मीटर, तो वन सेंटीमीटर और वन मीटर टेबल से लिख दिया। इसी तरह से टी वन और टी टू दोनों समान ही हैं, एक सेकेंड और एक सेकेंड, अतः एक सेकेंड बाई एक सेकेंड लिख दिया। और इतना प्रतिस्थापित करके हम कंप्लीट कर चुके हैं चरण चार, स्टेप फोर अब हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब आता है स्टेप फाइव। स्टेप फाइव में हमें कन्वर्जन फैक्टर्स यूज करना है और कैलकुलेशन करके फाइनल रिजल्ट कैलकुलेट करना है। तो यहाँ देखते हैं एन वन दस था हमारा, दस लिखा हुआ है, ये दस आ गया A G T G. One gram by one kilogram, जैसा कि हमने पहले भी बताया था, हम इन सबको एक दोनों को समान मात्रकों में परिवर्तित कर लेंगे। चाहे तो आप ग्राम को किलोग्राम में परिवर्तित कर लीजिए या किलोग्राम को ग्राम में परिवर्तित कर दीजिए। तो मैंने किलोग्राम को ग्राम में परिवर्तित किया तो ये एक हज़ार ग्राम बन गया। अभी सिर्फ़ परिवर्तन करके लिखना। अगली स्टेप दूसरे पद की तरफ़ चलें, एक सेंटीमीटर बाई एक मीटर। इसको भी हमने क्या किया, मीटर को सेंटीमीटर में बदल दिया। दोनों तरफ़ समान आना ही है, बस एक ही उद्देश्य ध्यान रखना है अपने को। तो ये हंड्रेड सेंटीमीटर आ गया। सेकंड सेकंड के कन्वर्जन की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी समान है। घातें अभी भी वही one minus one minus two. अब देखें इसको, दस एज it is दस वो आ गया। एक ग्राम बाई एक हज़ार ग्राम, तो हमारे पास फाइनल रिज़ल्ट जो इस स्टेप का बचेगा वन बाई थाउज़ेंड, एक बाई एक हज़ार बचेगा। तो ये लिख दिया हमने वन अपॉन वन थाउज़ेंड की घात एक, घात वहीं से ली है जो पहले थी। दूसरे स्टेप एक सेंटीमीटर बाई हंड्रेड सेंटीमीटर, इसका रिज़ल्ट भी वन बाई हंड्रेड बचेगा और घात वही माइनस वन माइनस वन। एक सेकेंड बाई एक सेकेंड वन होगा कि घात माइनस दो। इस तरह से हम अब सिर्फ़ गणितीय रूप में आ चुके हैं, सिर्फ़ संख्याओं का गेम रह गया। इनको घातांकों के नियम की सहायता से हल करेंगे। दस दस ही रहा, एक बटा हज़ार की घात एक थे, सिर्फ़ एक बटा हज़ार लिख देंगे। ये ध्यान दीजिए, एक बटा सौ की घात माइनस एक है, माइनस एक होने की वजह से अंश व हर आपस में परिवर्तित हो जाएँगे। तो ये जो फाइनल रिज़ल्ट हमारे पास आएगा वो हंड्रेड आएगा। इसको बहुत अच्छी तरह समझना है कि एक बटा सौ की घात माइनस एक हंड्रेड बनेगा और एक की घात माइनस दो ये भी एक ही बनेगा, ये माइनस दो नहीं बनेगा। वापस चेतावनी दे रहा हूँ कि स्टूडेंट इसको गलत कर देते हैं, माइनस दो लिख देते हैं। एक की घात माइनस दो एक ही बनेगा, एक। और अब इस पूरे को जब हल करेंगे तो हमारे पास फाइनल आंसर एक आता है, अर्थात एन टू का मान एक प्राप्त हुआ। तो अंतिम उत्तर हम किस तरह से लिखेंगे कि 10 डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर है एक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। इस तरह से विमीय विधि का प्रयोग करते हुए प्रत्येक चरण को स्पष्ट तरीके से दर्शाते हुए हमें ये अंतिम उत्तर निकालना है। कहीं शॉर्टकट नहीं लगाना, कहीं जल्दबाजी नहीं करनी, क्योंकि पूरा बड़ा प्रश्न आता है तो हल करना ही है। अपने हाथों से एक एक बार हल करके जरूर इसको देखिए। अब नोटबुक में आपको नोट करने के लिए पहले की तरह ये सामग्री प्रस्तुत है।
अब बारी आती है अभ्यास के लिए प्रश्न। कुछ क्वेश्चंस एक्सरसाइज के लिए आपको यहाँ पे स्क्रीन पे रिफ्लेक्ट होंगे, इनको सॉल्व कीजिएगा, सॉल्व करने की ट्राई कीजिए और ये देखिए कि आपने यह जो विमीय विधि से भौतिक राशि के मान को एक मात्रक पद्धति से दूसरी मात्रक पद्धति में बदलना सीखा है, क्या उनसे रिलेटेड न्यूमेरिकल एग्जाम्पल सॉल्व हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। हल हो जाते हैं, बहुत अच्छी बात है। नहीं हो पा रहे हैं, पुनः एक बार इन स्टेप्स को, इन ई व्याख्यानों को देख के समझ के इनको करने का प्रयास करें। गुरुत्वीय त्वरण स्मॉल जी का एमकेएस पद्धति में मान 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। इसका मान विमीय विधि द्वारा, ध्यान दीजिए हम बार बार कह रहे हैं, विमीय विधि द्वारा सीजीएस पद्धति में ज्ञात कीजिए। यह आपकी आज की पहली प्रॉब्लम हुई जिसको कि आपको करना है। इसमें खास बात ध्यान दीजिए, इस प्रश्न में राशि भी इन्होंने दे दी है, मात्रक पद्धतियां भी दे दी है आपकी सुविधा के लिए। यह प्रश्न कुछ इस तरह से भी हो सकता था कि गुरुत्वीय त्वरण के मान को, मान 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर को सेंटीमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर में बदलिए, मतलब पद्धतियां गायब कर सकते थे। दूसरा काम इस क्वेश्चन को और कर सकते थे कि गुरुत्वीय त्वरण का एमकेएस पद्धति में मान को एफपीएस पद्धति में भी बदलवा सकते थे। तो इस तरह से कुछ तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं, कई तरह से, तो आपको इनको हल करना है। पारे का घनत्व, अगला प्रश्न है, ये ध्यान रखिए, पारे का घनत्व 13.6 ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब होता है। इसका मान विमीय विधि द्वारा किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब में ज्ञात कीजिए। तो इसमें ध्यान दीजिए, अब पद्धतियां क्लियर इन्होंने नहीं दी है, हमें पहचानना है। ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब सीजीएस पद्धति हो गई, किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब एमकेएस पद्धति हो गई, राशि यहां दी हुई है घनत्व, और N1 का मान यहाँ पे कितना होगा 13.6, जबकि पहले क्वेश्चन में N1 का मान कितना होगा था 9.8। तो N1 का मान जरूरी नहीं हरदम एक हो, यही चीज आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं। अधिक सहायता व अधिक जानकारी के लिए आप मेरे द्वारा लिखित पुस्तक पॉलिटेक्निक भौतिकी, जो पूर्णतया हिंदी माध्यम के छात्रों के लिए लिखी गई है, बड़ी आसान भाषा में लिखी गई है, जिससे कि विद्यार्थी आसानी से समझ सकते हैं, इसको आप अध्ययन कर सकते हैं। यदि और कोई शंका हो ई व्याख्यान से संबंधित या पुस्तक पढ़ने के बाद भी, फिर भी आप मुझे ईमेल या व्हाट्सएप पर लिख सकते हैं। A J I T dot S O M A N I at the rate Gmail dot com, nine four one four three three two eight seven six ये व्हाट्सअप नंबर है, जिस पर कि आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। यदि आपके कोई सुझाव हैं तो भी इस ईमेल और व्हाट्सएप पे आप भेज सकते हैं। सुझावों का स्वागत रहेगा।
अब मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा सर्वप्रथम मेरे गुरुजनों का, जिन्होंने मुझे मार्गदर्शित किया और ज्ञान प्रदान किया और उसी की वजह से आज आप लोगों के सम्मुख मैं प्रस्तुत हूँ। मेरे विद्यार्थी वर्ग का, जिनसे इन अध्यापन के वर्षों के दौरान इंटरेक्शन से मैंने ये जाना कि उनको कहाँ कहाँ समस्याएँ आती हैं, जिसकी वजह से ही मैंने बार बार अपने में सुधार किया और आज ये ई व्याख्यान आपके समक्ष उन्हीं अनुभवों पर आधारित प्रस्तुत है। और अंत में परिवारजनों का, जो इस लॉकडाउन की विषम परिस्थितियों में भी इस ई-लेक्चर को तैयार करने में अपना सहयोग धैर्यपूर्वक प्रदान कर रहे हैं। इस ई व्याख्यान को धैर्यपूर्वक देखने के लिए और समझने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.